पठान कोट पूलिस की तरफ से 3 किलो 20 ग्राम अफीम के साथ ही दो नशाय तसकरों को गरिफतार किया गया है और यह नशाय तसकर राजिस्तान के रहने वाले हैं जो पठान कोट में नशे की तसकरी करने पहुँचे थे यह गुपत सूचना के आधार पर पूलिस द्वाराही नाके बंदी करके इन दोनों नशाय तसकरों को मालिक पूर चौक से गरफतार किया गया है बता दे की चेकिंग के दौराही इन से 3 किलो 20 ग्राम अफीम बरामत की गई है और पूलिस द्वाराही दो मुबाइल फॉन भी कि उनके पास से जब्त कर ले गए हैं जिनकी चारबीन चल रही है और पूलिस द्वाराही मामला दर्ज करके आगी की कारवाही शुरू कर दी गई है सीम साव ने बहुत बदिया अभ्यान चलाए राजरे ड्रग दे वास्ते और अपने डीजीपी शीरी द्वारव यादव साव साथे बाडर दे आई जी साव साथे साथे एससपी खाक साथ अरकमल खाक जी उनना ने बहुत सक्तिनाल सारी पूल्स जडिया ओकाम कर रही है इ कोई बंदे है उना कोड़ जड़ा निसीला कोई पदार मिल सकता होनी तुसी रेड करो विच एससपी साव ने डी एससपी साथे डी सी आई इंचार्ज दी ड्यूटी लाइन है इनननों उथे मलकपूर चौंग दे विच दो बंदे सीगे एकदा नाउ सीगा रजीश कुमा सुनील कुमार जो की राजस्तान दे रहना ले सीगे उना कोड़ है किन किलो भी ग्राम जड़ी सानु अफीम मिली है उचो परचासी दर्ज जड़ा सुजानपुर किता एक सो पिचैतर नंबर एफ एयर लाज होई है इना दा हून जदों असी इना नुमान जो कोड़े बेचनी सीगी किद्धा किद्धा यह तसकर जड़े इंटरनेशन तसकर है यह पहले अपने सेंपल पे देने जिन अनुन पेजनी होई फिर ओथो डमांड आन दीन अनु ए फिर उदे भी चेज़िया इना सीधा विपार कर देने